नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का cgpsc knowledge hub यानी कि CLEARCGPSC के इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ी भाषा और व्याकरण का एक टॉपिक जो है मुहावरा। मुहावरा मजेदार भी होता है, लोगों को सुनने में भी बड़ा पसंद आता है। जो परीक्षार्थी है उनके परीक्षाओं में भी पूछा जाता है, जैसे cgpsc का सीसेट का हो या फिर cgpsc mains हो, कभी-कभी vyapam में भी दे देता है छत्तीसगढ़ी भाषा, जैसे परियोजना क्षेत्रपाल जैसे पेपर हो गया, क्षेत्र रक्षक जैसे पेपर में आप कभी-कभी देखे होंगे, सुपरवाइजर में ही ले लीजिए, यहाँ पे छत्तीसगढ़ी भाषा को दिया गया है हिंदी के साथ साथ उसका भी ज्ञान आपको होना आवश्यक है। साथ ही बच्चों को आप कभी सुनाते हो तो ऐसे मुहावरों का कभी-कभी जरूरत पड़ जाता है, कभी व्यंग्यात्मक रूप से भी लिया जाता है। तो आज हम आपके लिए एक मजेदार सेशन लेके आए हैं जो है छत्तीसगढ़ी मुहावरा के बारे में। अगर आप नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, पसंद आएगा तो लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको हमारा यह सेशन कैसा लगा। आपको चुटकियों में ही याद हो जाएंगे ऐसे मुहावरे हम जो है लेके आए हैं। एग्जाम में अगर डायरेक्ट पूछता है तो आपका तो चांदी ही चांदी हो जाएगा। तो बिल्कुल चलिए शुरू करते हैं हमारे सेशन को। सबसे पहले छत्तीसगढ़ी मुहावरे। तो मुहावरे क्या होते हैं? मुहावरे ऐसे सुगठित शब्द समूह होते हैं जो कि किसी विशेष अर्थ को दर्शाते हैं। ऐसे मुहावरे कभी-कभी व्यंग्यात्मक होते हैं। लंबा चौड़ा हम वाक्य ना बोल के क्या करते हैं, वाक्यांश बोलते हैं, और यही वाक्यांश क्या कहलाता है, मुहावरा। सबसे पहला, लबरा के नौ नागर, मतलब क्या है, सफेद झूठ बोलते हैं ना, लबरा के नौ नागर ऐसा बोलते हैं। तो जो सफेद झूठ यानी कि जानबूझ के लब, लबरापंती करते हैं उनके लिए है ये। करिया आखर भैंस बराबर, सेम सुने होंगे आप, काला अक्षर भैंस बराबर, सेम टू सेम हिंदी का ये छत्तीसगढ़ी रूपांतरण मान सकते हो। इसका मतलब होता है अनपढ़ होना। दूसर बर खांचा खनय खुद धसका लय, इसका मतलब क्या है, ये वही है, दूसरे के लिए गड्ढे को खोदने वाला स्वयं उस गड्ढे पे गिर जाता है। तो किसी दूसरे के लिए बुरा सोचना मतलब दूसर बर खांचा खनय, खांचा मीन्स गड्ढा, खनय मीन्स जो होता है खोदना, तो समझ लीजिए उसी से आप पकड़ लेना। काजर के कोठरी में घुसबे तो दाग तो लग ही छे, इसका मतलब क्या है, और जैसे बोलते हैं ना कीचड़ पे पैर रखोगे तो दाग तो लगेगा ही, या तो कीचड़ तो छिटकेगा ही। सेम वैसे ही किसी गलत काम में शामिल होना लिख सकते हो, किस काम में शामिल रहना आप ले सकते हो इसके लिए। मोरे बिलाई मोरे ले म्याऊ, मतलब मेरे बिल्ली मेरे से म्याऊ, वही वाला है बहस करना, सामने वाला आर्ग्यूमेंट कर रहा है तो आप क्या लिखोगे, मोरे बिल्ली मोरे से म्याऊ। छत्तीसगढ़ी जो मुहावरा है ये बहुत सारी चीजों में आप बोलोगे व्यंग्यात्मक रूप से भी यूज होता है। साथ ही हमें जानना भी जरूरी है कि हमारे छत्तीसगढ़ में कौन-कौन से मुहावरे प्रचलित है, चाहे परीक्षा की दृष्टि से हो, चाहे सामान्य आप व्यक्ति हो या बच्चे हो, अपने, अ, आने वाली पीढ़ी को आपको बताना हो। साथ ही हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ी भाषा को जो है संविधान की आठवीं अनुसूची में दर्जा दिलाने का बहुत ज्यादा प्रयास किया जाता है, तो वहां पे भी आपको कम से कम ये नॉलेज तो होना चाहिए थोड़ा बहुत कि मुहावरे कैसे कैसे प्रचलित है। चलिए आगे देखते हैं, हो सकता है किसी पेपर में आपको डायरेक्ट यहाँ से पूछ दे। खुला बदन नहावे त निचोवे का, परिणाम की चिंता ना करना, मतलब आप ऐसे बेफिक्र टाइप के काम कर रहे हो तो कहां से आप चिंता करोगे। वैसे ही।
सरहा मुड़ नाउला दोष, खुद की गलती पर मरना, मतलब खुद का मुंडी जो है खराब है, आप नाऊ को बोल रहे हो लगवा दिया, वैसे ही टाइप का बोलते, वो ऐसा ही है, वो एक कहावत बन गया, सरहा मुड़ और नाउला दोष, है ना, या नाउ या फिर बोल सकते हो नाउला दोष, जो भी बोलना है आप बोल सकते हो। खुद की गलती पर आप जो है दूसरों पे मरते रहते हो, वही है। बनती तब बनती, नहीं त खंती, मतलब गलती पर परिणाम भुगतना। बन गया तो बन गया, मतलब अगर गलती तो किए हो आप, बन गया तो ठीक है, नहीं तो परिणाम भुगतने रेडी रहो, वैसे ही है, बनती तब बनती ना त खंती, है ना, तो गलती पर परिणाम भुगतना। फोकट के पैस त मरत लिखाइस, ये तो आप लोग सुने ही होंगे, कुछ नहीं तो शादी ब्याह में देखना लंगर पे खाने वाले बहुत जन मिल जाते हैं, तो फ्री की चीजों का गलत उपयोग करना यही है, फोकट लपाइस त मरत लिखाइस। कथरी ओढ़ के घी खाना, इसका मतलब क्या है, अंदर ही अंदर फायदा कमाना, इसके लिए यूज किया जाता है कथरी ओढ़ के घी खाना। उसके अलावा नहीं मम से कनवा मम अच्छा, है ना, नहीं ये वैसा है, नहीं ममा से क्या बोलते हैं ना, एक टॉपिक का मतलब एक वाक्य है, मुझे याद नहीं आ रहा है, नहीं ममा से सही ममा ऐसा कुछ है। तो नहीं मम से कनवा मम अच्छा, इसका मतलब है कुछ नहीं होने से कुछ तो अच्छा है, मतलब कुछ नहीं होने से अच्छा है, कुछ तो हो रहा है। तो इसके लिए हम कभी-कभी ऐसे वर्ड यूज करते हैं, हिंदी में सुने होंगे आप, मेरे को एकदम एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है, नहीं ममा से सही ममा ऐसा कुछ है इसका, देख लीजिएगा। उसके बाद मही मांगे जाए और ठेकुआ ला लुकाए, इसका मतलब है संकोच करना, मतलब आप जो है मांगने जा रहे हो पर आप ऐसे पीछे छुपा छुपा के जा रहे हो, तो संकोच कर रहे हो आप। ज्यादा के मिठास में कीड़ा लगथे, इसका मतलब क्या है, ज्यादा न-, नजदीकी भी ठीक नहीं होती, मतलब ज्यादा आपको मोहमाया नहीं करना है। गरियार बैला, काम चोरी करना, गाली खा रहे हो फिर भी काम चोरी कर रहे हो। घानी कस बैला गोल गोल घूमना, घानी घूमना, घानी मुंदी सुने होगे बचपन में, खेले भी होगे ऐसे घूमना घूमना, तो इसका मतलब होता है जब घानी जैसा घूमते हो, घानी मुंदी जब करते हो आपको कुछ होश नहीं रहता, वैसे ही है घानी कस बै-, बैला गोल गोल घूमना मतलब गुमराह हो जाते हो आप। अंधरा बर का, अंधरा बर का दिन तका रात, इसका मतलब है अंधे को तो कुछ फर्क नहीं पड़ता चाहे दिन हो चाहे रात, तो इसके लिए, अ, जो है मीनिंग क्या निकलेगा, कुछ भी फायदा ना होना, ठीक है, इसके लिए ध्यान रखिएगा। मीनिंग अलग निकलता है, आपके समझने के लिए अलग रहता है। जैसे हरियर खेती गाभिन गाय जबे खाए तभे पतियाए, मतलब पान आले तब तक इंसान को यकीन नहीं होता, तब क्या लेते हैं हम, हरियर खेती गाभिन गाय जबे खाए तभे पतियाए, है ना, हरियर हरियर दिख रहा है, गाभिन गाय तो जाके खाएगी नहीं, तब तक चेक करेगी नहीं, तब तक उसको मन में संतोष नहीं मिलेगा, तो उसी के लिए बोलते हैं जब तक पान आले तब तक यकीन नहीं करना। उसके बाद है आंखी वाले अंधरा, मतलब जो जानबूझ की गलती करता है, है ना, आंखी वाले अंधरा, जानबूझ की गलती करना, जानबूझ के गड्ढे में गिर रहे जा रहा है। जरे में नमक छिंचई, अब भाई ये ऐसा ही है जले में नमक छिड़कना जैसा, दुखी को और कष्ट पहुंचाना।
मरत ला औ मार डरे, मरने को और मार डालो, इसके लिए क्या बोलते हैं हम? दया ना करना। मर रहा है इंसान उस पर और मार दो उसको, तो दया नहीं कर रहे हम, तो मरत, मरत ला औ मार डरे मतलब दया ना करना। परदेश के जवाई त रुक के चढ़ाई, इसका मतलब है देखने में आसान लगता है। परदेश का जवाई, भैया हमेशा विदेश जाना हर किसी के लिए पॉसिबल तो नहीं है, हर कोई पेड़ भी नहीं चढ़ सकता, तो इसके लिए है देखने में आसान लगता है। भागे मछली जांग कस मोठा, मतलब हवा हवाई की बातें करना, ठीक है। आप बोल रहे हो मछली है इतना मोट है, ए मोट मछली देखी हो, तो ऐसे थोड़ी है, हवा हवाई में आप बात कर रहे हो, तो उसके लिए बोलते हैं भागे मछली जांग कस मोठा, मतलब इंसान मछली भाग गया, मैं देखे रहे हो मोटा मछली से भाग गया, नहीं पकड़ पाए, ऐसा एक फेंकने वाली बात रहती है, तो फेंकते हैं जिन लोग हवा हवाई में बात, उनके लिए रहता है। अंधरा खोजाए दो आंखी, मतलब मनचाहा वस्तु प्राप्त करना। अंधे को क्या चाहिए? दो आंखी तो चाहिए, तो मनचाहा वस्तु प्राप्त करने के लिए क्या है, अंधा चाहे दो आंखी। अपन आंखी का कचरा अपन ले नहीं हटाए, मतलब स्वयं में दोष होना, याद रखना, अपन आंखी का कचरा अपन ले नहीं हटाए, मतलब आपके आंखों में जो पर्दा पट्टी पड़ी है वो स्वयं से तो नहीं हट सकती, तो उसका मतलब है आपके स्वयं में क्या है, दोष है। चट मंगनी पट बिहा, इसका मतलब तो पता ही होगा आपको, तत्काल कार्य संपन्न करना। आंखी सही आंखी नहीं कजरा के खैता, दुरुपयोग करना, आंख जैसा आंख नहीं है आपका, जबरदस्ती काजल ओंजे पड़े हो तो दुरुपयोग करना। दूसर के आंखी में नींद नहीं आवे, मतलब दूसरे के कार्य से असंतुष्ट ना होना, ये ध्यान रखिएगा, दूसर के आंखी में नींद नहीं आवे। ओरवाती के पानी बरेंडी नहीं चढ़ा है, इसका मतलब क्या है, विपरीत कार्य ना होना, मतलब उर्वाती यानी कि जो गिरता है, जब पानी देखे होगे जब छप्पर से गिरता है तो नीचे गिर रहा है, वो वापस तो जा नहीं सकता, उल्टा पानी तो है नहीं कि उल्टा वो रिवर्स हो जाए, तो विपरीत कार्य ना होना इसके लिए लिया जाता है। एक ठन आमा और सौ लबेदा, मांग अधिक होना, ये एक अनार सौ बीमार जैसा है। जो मैं हिंदी में बता रही हूँ उसको भी ध्यान रखिएगा, पूछता है इसका हिंदी में क्या, क्या मुहावरा रहता है, हिंदी में दिया रहेगा उसका छत्तीसगढ़ी मुहावरा पहचानिए, ऐसा लिखा रहता है तो काम आता है वहां पे। ये एक अनार सौ बीमार जैसा ही है, एक ठन आमा सौ लबेदा, मांग अधिक होना। एक हाथ में ताली नहीं बाजे, एक हाथ से काम नहीं होता, एक से काम नहीं होता, सॉरी एक से काम नहीं होता, है ना। कब बबा मरही तो कब बरा चूरही, मतलब आप आशा रख रहे हो, व्यर्थ की आशा बांधना, कब बबा मरही तो कब ब-, बरा चूरही, मतलब आशा कर रहे हो, व्यर्थ की आशा है जो आपकी। कनवा बेटा राजा बरोबर, मतलब प्रिय वस्तु। का हरदी के रंग तका परदेसी के संग, मतलब अनजान से ज्यादा लगाव ना रखना, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। किस्मत जान कपसा फूल है, मतलब भाग्यशाली होना। कपास का फूल, कपास जो है किस्मत वालों के यहाँ भी फूलता है भैया, नकदी फसल है, बहुत पैसा देता है, भाग्यशाली होना। कूद कूद के, कूद कूद के तपै बजनिया, दूसर पाव पावे कईना, है ना, कूद कूद के तपै बजनिया, दूसर पावे कईना, मेहनत का लाभ दूसरे को मिलना, यह ध्यान रखिएगा। कूद कूद के प-, जो है तपै बजनिया बोल रहे हैं और दूसर पावे कईना, तो ध्यान रखिएगा इसको भी, मेहनत का लाभ जो है दूसरे को मिलता है। आप कितना भी मेहनत कर लो और दूसरे, दूसरा वो चीज पा ले, तो उसके लिए ये जो है आपको मुहावरा यूज किया जाता है।
कौआ कान ला ले गए काहे माँ ओखर पाछू नहीं दौड़े, मतलब इसका है अफवाहों पर ध्यान ना देना, है ना। कौआ कान ला ले गए काहे माँ ओखर पाछू नहीं दौड़े, मतलब अफवाहों पे आप ध्यान नहीं दे रहे हो, यानी कि ले गया तो ले गया वाला है, जो गया तो गया, उसके पीछे नहीं दौड़ रहे हम, तो मतलब अनचाहे चीजों पे हम, अफवाहों पे सॉरी हम ध्यान ही नहीं दे रहे हैं। जा अफवाह है अफवाह, कौआ कान ले गए ये कोई वो सही बात थोड़ी हो सकती, कौआ कभी कान ले गएगा क्या, तो अफवाह है, इस पे आप ध्यान नहीं दे रहे हो। खाए ला मऊहा बताए ला बतासा, दिखावा करना, ठीक है, इसके लिए ध्यान रखिएगा। जैसे खाए ला सुहारी बताए ला लड्डू, ऐसा भी बोल सकते हैं। खेलैया खोजे दांव तब माछी खोजे घाव, मौके की तलाश, है ना। खेलैया क्या खोजता, खेलने वाला क्या खोजता है, दांव खोजता है, और मक्खी, मक्खी क्या करता है, घाव पे मैं बैठूं ऐसा ही सोचती है, तो वैसे ही मौके की तलाश। गांव के जवई त रुख के चढ़ाई, वापसी की अनिश्चितता। अगर गांव गए तो आप आ नहीं सकते, कब आओगे पता नहीं है। वैसे ही पेड़ में चढ़ गए तो आप उ-, उ-, कब उतरोगे ये पता नहीं, तो वापसी की अनिश्चितता इसके लिए लिया जाता है। गुण के ना जस के, एकदम कृतज्ञ विनय उक्ति जिससे कोई काम का नहीं है। गाय ना घोड़ू सुख सुतय हरू, ये लिखा है निश्चित जीवन जीना, मतलब गाय न घोड़ू सुख सुतय हरू, मतलब एक निश्चिंत होकर जीवन आप जीना लगे, आपको किसी चीज की फिक्र नहीं है, तो उसके लिए है ये। घर गोसैया बोकरा खाए अबजस लेके पहुना जाए, दूसरे को दोष देना, ठीक है, ध्यान रखना, दूसरे को दोष देना मतलब कैसे, जैसे घर गोसैया बकरा खाए अबजस ले लेके पहुना जाए। कई बार बोलते हैं ना मेहमान आ गया ज्यादा खर्चा हो गया, खा हम ही रहे हैं पर हम ऐसा बोल देते हैं, मतलब दूसरे को दोष देना। चलनी मा दूध दुहे करम ला दोष देवे, तो भाग्य के सरा-, सहारे रहना। चलनी में दूध दुहना, आप देखो चलनी में दूध दोगे तो नीचे झड़ेगा ना, तो फिर आप कर्म को कैसे दोष दे सकते हो। तो लोग रहते हैं ना चलनी में दूध दूहते हैं कर्म को दोष देते हैं, तो मतलब भाग्य के सहारे रहना, हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा वाला नहीं होगा जब तक आप उसमें सही मेहनत नहीं करोगे। सियान बिना ध्यान नहीं होए, याद रखिएगा इसमें इसका मतलब है प्रतिनिधित्व का अभाव। जब तक आपके बड़े बुजुर्ग आपको जो है सही दिशा ना द-, दिखाएंगे, प्रतिनिधित्व नहीं करेंगे, तब तक आप अच्छा काम नहीं कर सकते। जम्मो कोलिया हुआ हुआ तो कौन चुप करावे, तो सीधा है सबके सब जो है गुणहीन है, तो गुणवान का कहाँ से आपको खोज होगा, है ना। तो जम्मो कोलिया हुआ हुआ तो कौन चुप कराए, तो गुणवान व्यक्ति का अभाव होना या गुणवान का अभाव होना, ये इस मुहावरे का अर्थ होता है। मतलब सबके सब एक जैसे होंगे, किसको कौन चुप कराएगा, आपको सोचिए। ताते खाओ पहुना संग जाओ, जल्दबाजी करना। जैसन जैसन घर दुआर तैसन तेखर फैरका, जैसन जैसन दाई ददा ओ-, आई-, ओसने ओखर लइका। इसका कभी-कभी पूर्ण करने के लिए भी आ जाता है, तो इसको याद रखिएगा, परवरिश के अनुसार गुण होना, ये इसका मतलब होता है। कभी-कभी, आ, गैप दे दिया रहता है, उसमें से आपको भरना रहता है चुन के, तो ध्यान दीजिएगा उस चीज को भी। दिन के साधु रात कन आघू, विपरीत आचरण, ठीक है, दिन के साधु और रात कन आघू, आगे किसी भी चीज के लिए, है ना। दो बेटा राम के कौ-, दो बेटा राम के कौड़ी के ना काम के, ऐसा बोलते हैं हम, मतलब बेटों से सहारा ना मिलता, कोई काम के ना है, ना, ना काम का है ना कौड़ी का है, ऐसे बोलते हैं।
घ-, आ, उसके बाद है धर ठेंगा उठ रेंगा, बिना रोक टोक के जाना। धर ठेंगा उठ रेंगा, जब मन किया तब चले जाओ, कोई रोक टोक नहीं। न गांव में घर न खार में खेत, मतलब बेसहारा, ना आपके पास घर है ना खेत है, बेसहारा हो आप। इत बेरा ना तित बेरा सतौरी धरा तेरा, मतलब इसका मतलब है समय बेसमय, ना आप समय देख रहे हो ना बेरा देख रहे हो ना दुबेरा देख रहे हो, आप सीधा किसी भी समय काम करते हो। तो इत बेरा ना तित बेरा सतौरी धरो तेरा, ये लिया जाता है समय बेसमय कार्य करने वाले व्यक्ति के लिए। नवा बैला के चिकन सिंह चल रे बैला टिंगे टिंग, इसका मतलब है नई वस्तु में आकर्षण। आप देखोगे जब आप चीजें नई नई लेते हो आपको बहुत मजा आता है, अच्छा अच्छा दिखता है, लेकिन पुरानी हो जाती थोड़ा अच्छा नहीं लगता। तो वैसे ही है नवा बैला के चिकन सिंह चल रे बैला टिंगे टिंगे, है ना। उसके बाद आपका देखते हैं दो दिन के पहुना, इसका मतलब है जल्दी चले जाना। वैसे मेहमान जल्दी जाते नहीं है, दो दिन के पहुना मतलब जल्दी चले जाना। उजड़े मड़वा में डिड़वा नाच, अब डिड़वा क्या होता है, जैसे बारात जाते हैं लड़के पक्ष वाले तो घर में औरतें होती जैसे डांस वांस करती हैं, उनको डिड़वा नाच कहा जाता है। तो उजड़े मड़वा में डिड़वा नाच, भैया शादी खत्म हो गई उसके बाद डिड़वा नाचने का क्या फायदा। तो वैसे ही है, काम होने के बाद आप चुस्ती दिखाना, तो उसका मतलब उसका कोई व्यर्थ है वो, तो काम होने के बाद आप चुस्ती दिखाओगे तो क्या मतलब का, तो उसके लिए लिया जाता है उजड़े मड़वा में डिड़वा नाच, काम होने के बाद चुस्ती दिखाना। उसके अलावा जो है अपन हाथ के खिला टाइट कर ले चाहे ढीला, तो स्वयं का नियंत्रण होना, अपने आप पे आप नियंत्रण कर रहे हो, अपन हाथ का खिला, अपने व्यवहार पे स्वयं नियंत्रण होना। अपन हाथ जगन्नाथ, इसका मतलब है आपके हाथ में अगर जो है सारे साधन है तो आप संपन्न हो, चाहे पैसा हो चाहे रुपया हो, अलग-अलग चीजों के लिए इसको यूज किया जाता है ना, इस मुहावरे का। गुड़ गड़ेरी आन खाए टुकना बपुरा मार खाए, है ना, फायदा कोई और ले जाए फंसे कोई और, तो इसके लिए क्या करते हैं हम, गुड़ गड़ेरी आन खाए टुकना बपुरा मार खाए। उसके अलावा आजंत आजंत आखिला फोड़ फोड़ डरिच, है ना, आजत आजत आखिला फोड़ डरिच, इसका मतलब क्या, अब मतलब काजल जो आप करते करते ऐसे कुचक देते हो ना, तो उसी को बोलते हैं हम आजत आजत आखिला फोड़ डरिस, इसका मतलब आपसे गलती होना। उसके अलावा अपन मरे मस्सा, अपने अपन मरे में सरग दिखते, इसका मतलब क्या होता है, आत्मनिर्भर बनना। जब तक आप मेहनत नहीं करोगे तब तक आपको स्वर्ग का अनुभव नहीं होगा, है ना, तो ध्यान रखिएगा अपन मरे में सरग दिखते मतलब आप आत्मनिर्भर होना, मेहनती होना, एक प्रकार से स्वावलंबी होना। मरहा लादू अषाढ़, इसका मतलब विपत्ति आना। मरहा लादू अषाढ़, ऑलरेडी मर रहा है उसको भी जो है उसका टाइम आ ही नहीं रहा है, आ ही नहीं रहा है, वो दिन काट रहा है, तो उसी के लिए बोलते हैं विपत्ति आना, मरहा लादू अषाढ़। तेली के घर में तेल है तो पहाड़ ला नहीं पोत डर है, इसका मतलब क्या है, अगर तेली के घर में तेल होता है तो इसका मतलब ये नहीं हो पहाड़ पोतने चल दे, है ना, मतलब ज्यादा है मेरे पास तेल तो पोत डालूं करके, तो उसका मतलब है दुरुपयोग करने के लिए हम ऐसा यूज करते हैं। अगर कोई व्यक्ति किसी चीज का दुरुपयोग करता है तो ऐसे मुहावरों का यूज किया जाता है।
सौ बार सोनार के तो एक बार लोहार के, मतलब करारा जवाब देना। तो ध्यान रखिएगा, एक बार ही काफी होता है लोहार का। और सो, सोनार भले वो सौ बार करके पिट पिट के लोहा को, उसको सोना को गढ़ ले, पर लोहार का तेज होता है मारने वाला। तो अब देखिए होगे लोहा ज्यादा पिटाता है, है ना। तो करारा जवाब देने के लिए इसका किया जाता है। तो मैंने कुछ ये आ, ऐसे ही आप लोगों के लिए मजेदार मुहावरे लेके आई हूँ। तो अगर आपको पसंद आया होगा तो बिल्कुल लाइक करिएगा। आपको ये सब मुहावरे जानने चाहिए, कभी कभी काम आ जाता है व्यंग करने के लिए, और आप पेपर वगैरह देते हैं तो बिल्कुल उसमें तो पूछता ही है। साथ ही आ, ये सेशन में थोड़ा सा क्या है, आ, हो सकता है प्रोनाउंसिएशन का दिक्कत हो। छत्तीसगढ़ी क्या है, हम लोग भी मध्य छत्तीसगढ़ी वाले हैं तो थोड़ा सा कम छत्तीसगढ़ी रहता है इधर एरिया में, रायपुर बिलासपुर में, तो उसके कारण थोड़ा सा दिक्कत करता है। और ये देवनागरी में ही पढ़ते हैं हम, पर प्रोनाउंसिएशन में हल्का फुल्का दिक्कत सभी को होता है, लगभग लगभग, चाहे कितना भी अच्छा छत्तीसगढ़ी बोले। तो ध्यान रखिएगा, पढ़ने में थोड़ा अलग लगता है, बोलने में बहुत अलग लगता है। तो बिल्कुल इस पे मेहनत करिए। ये मुहावरा टॉपिक है, हो सकता है हम, अगर आप लोग की फरमाइश अच्छी रही, आप लोग की तरफ से रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो और भी वीडियोस लेके आएंगे। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, धन्यवाद।